हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं station master K R Saini K R education पे आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अपनी जो डाउट क्लियर की सीरीज चल रही है, आज में आगे बढ़ते हुए फिर से मैंने आपके कुछ कॉमन डाउट्स यहाँ पे उठाए हैं, जिन पे अपन वन बाय वन डिटेल से चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले जो भी दोस्त चैनल पे नए हैं वो चैनल को subscribe जरूर कर ले, साथ ही जो है हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपके मन में किसी भी टाइप का अगर डाउट है तो आप comment जरूर कीजिएगा, मैं आपके हर comment का यहाँ पे पर्सनली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। अगर रिप्लाई नहीं कर पाया तो मैं आपके जो डाउट्स है उनको अगले वीडियो में इंक्लूड कर लूँगा। तो आप जो है किसी भी टाइप का आपके डाउट है तो आप comment जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले देखते हैं आज का डाउट नंबर फर्स्ट कि Assistant Bridge और Assistant Works जो है दोनों पोस्ट में से जो है कौन सी जॉब यहाँ पे ज़्यादा बेस्ट है। तो देखिए दोस्तों, इनमें वैसे तो दोनों ही जॉब बहुत शानदार है अपनी अपनी जगह, लेकिन फिर भी कुछ फैक्टर है जिनके आधार पे अपन दोनों में कंपेरिजन कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले अपन देख लेते हैं डिपार्टमेंट। ये भी आपकी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की है और Assistant Works भी जो है आपकी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की पोस्ट है। साथ ही दोस्तों Salary के हिसाब से देखें तो Salary जो है दोनों में ही लगभग सेम है, क्योंकि इनका भी जो है टीए बनता है सात से दस हज़ार इनका टीए बन जाता है, इनका भी सात से दस हज़ार के करीब यहाँ पे टीए बन जाता है। क्योंकि इन दोनों की जो ड्यूटी होती है ये आठ किलोमीटर दूर अपने हेडक्वार्टर से आठ किलोमीटर दूर ही ये लोग जो है ड्यूटी करने जाते हैं। तो इस प्रकार इनकी जो है Salary यहाँ पे बराबर से आने वाली है। और पोस्टिंग प्लेस के हिसाब से बात करें दोस्तों तो इनकी जो है हमेशा हेडक्वार्टर जो स्टेशन होगा वहीं पे पोस्टिंग होगी, जबकि इनका जो है कोई जंक्शन स्टेशन है या फिर जो है कोई अच्छा स्टेशन है, थोड़ा सा बड़ा टाइप में स्टेशन, तो वहाँ पे इनकी पोस्टिंग होगी। तो पोस्टिंग के हिसाब से भी अगर बात करें तो Assistant Bridge वालों की जो है पोस्टिंग थोड़े बड़े ज़्यादा शहर में होती है, लेकिन Assistant Works वालों की जो है ठीक ठाक अच्छे खासे शहर में होती है, जहाँ पे आपको सारी कुछ फैसिलिटीज़ मिल जाएगी। तो इसके हिसाब से भी अगर बात करें तो दोनों में ही सेम सेम सी बात रहने वाली है पोस्टिंग प्लेस की। इसके बाद में दोस्तों एक बात है आपकी ट्रेवलिंग की। तो देखिए यहाँ पे Assistant Bridge जो है यहाँ पे आपको ज़्यादा ट्रेवल करना पड़ेगा। इसकी जो रेंज होती है 200-300 किलोमीटर तक या 400 किलोमीटर तक भी हो सकती है। आपका डिविजनल हेडक्वार्टर से ब्रिज जो होते हैं वो ज़्यादा दूर तक हो सकते हैं, तो आपको यहाँ पे ट्रेवलिंग का जो है बहुत लंबा ट्रेवल करना होगा दोस्तों। तो उस हिसाब से असिस्टेंट जो वर्क्स वाली है इसका एरिया लिमिटेड होता है, सत्तर से अस्सी किलोमीटर या साठ किलोमीटर पचास किलोमीटर के एरिया में जो स्टेशन आते हैं वहीं पे उन्हीं स्टेशनों पे आपको जाना होगा, उन्हीं स्टेशनों पे आपको काम करना होगा और फिर आपको घर लौटाना है। और दोस्तों सभी स्टेशन पचास किलोमीटर दूर नहीं होते हैं, कुछ स्टेशन जो होंगे आपके Assistant Works वाले वो आपके जो हेडक्वार्टर स्टेशन रहेगा आपका, जहाँ पे आप पोस्टिंग रहेगी, उससे दस दस किलोमीटर या पाँच किलोमीटर या पंद्रह किलोमीटर के रेंज में बहुत सारे स्टेशन होते हैं, तो उन पे भी आप ड्यूटी करोगे। अगर उस दिन आपको वहाँ पे ड्यूटी करनी होगी तो आपको बिल्कुल बहुत कम टाइम में आप वहाँ पहुँच जाओगे और बहुत कम टाइम में आप वहाँ से आ सकते हो। तो उस हिसाब से Assistant Works वाली जो है जॉब यहाँ पे ज़्यादा शानदार है, आपको ट्रेवलिंग यहाँ पे कम करना होगा दोस्तों Assistant Bridge से।
बात कर लेते हैं सेफ्टी पर्पज से, तो देखिए यहाँ पे जो है Assistant Bridge में, इसमें आपके पास में थोड़ी रिस्की जॉब है, आपको ब्रिज पे काम करना होगा और वहाँ पे ब्रिज पे ऊपर भी चढ़ना होगा, सारा कुछ आपको वहाँ पे काम करना होगा, तो थोड़ा सा रिस्की यहाँ पे जॉब बनती है। इसके बाद में Assistant Works जो है इसमें कोई रिस्क नहीं है, इसमें वही आपको कारपेंटर का काम करना है, हल्का फुल्का अगर कोई खिड़की टूटी उसको रिपेयर वगैरह करना है, मतलब आपको टेक्नीशियन के साथ में मिलके और छोटी मोटी जो क्वार्टर्स की जो प्रॉब्लम वो सोल्व आउट करनी है, कोई छोटा मोटा पेंट वगैरह करना है, तो इसमें रिस्क वाली कोई बात होती नहीं है। आप जो यहाँ Assistant Bridge वाले train ऑपरेशन से सीधे सीधे जुड़े रहोगे तो आप पे थोड़ा प्रेशर ज़्यादा रहेगा। Assistant Works वाले जो है train ऑपरेशन से बिल्कुल भी जुड़े हुए नहीं रहेंगे, ये क्वार्टर्स वगैरह की मरम्मत वगैरह करेंगे, एकदम सिविल रहेंगे। इनका जो है काम आज नहीं हो रहा तो दो दिन बाद ही कर सकते हैं, जबकि Assistant Bridge में जो है अगर काम आज, आज का जो काम है तो वो आज ही होना चाहिए, क्योंकि उससे जो train मूवमेंट फिर प्रभावित हो जाएगा। और इसमें Assistant Works में ऐसा कोई ऐसा काम नहीं होता कि जो कि अपने मान लो आज का आज इसको करना जरूरी है, आज काम नहीं हो रहा तो कल भी हो सकता है। तो इस प्रकार ओवरऑल अगर मैं बात करूं मेरे हिसाब से तो यहाँ पे Assistant Works की जो जॉब है ये बहुत शानदार जॉब है, Assistant Bridge से काफ़ी गुना ये शानदार जॉब है। चाहे आप उसको सेफ्टी पर्पज से देख लो या फिर आप ट्रैवलिंग के हिसाब से देख लो, दोनों ही हिसाब से ये जॉब बेस्ट रहेगी। बाकी Salary दोनों में सेम सेम है, Promotion भी लगभग दोनों में सेम से रहेंगे। तो इस प्रकार आप जो है यहाँ पे Assistant Works की जॉब ज्वाइन कर सकते हो दोनों में से अगर आपको मौका मिले तो। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं अपन आपके डाउट नंबर सेकंड की, कि यहाँ पे जो है LDCE कौन कौन सी पोस्ट वाले दे सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे group d की जो सभी सत्रह टाइप की पोस्ट हैं वो LDCE का एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पॉइंट्स में जो होता है उसके पास में डिपार्टमेंटल एग्जाम जो LDCE का एग्जाम आता है उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। वो LDCE के एग्जाम के थ्रू स्टेशन मास्टर बन सकता है और यहाँ पे TTTC बन सकता है और गुड्स गार्ड वगैरह बन सकता है। जबकि और जो है और उनके पास में LDCE के लिए जो JE का एग्जाम दे सकते हैं, जैसे चाहे TRD वाले हो, train लाइटिंग वाले हो, वर्कशॉप वाले हो, या फिर जो है आपका वृक्ष वाला हो, और सभी टाइप की जो पोस्ट हैं वो लोग जो है अपने अपने डिपार्टमेंट में JE का एग्जाम ओनली दे सकते हैं। मतलब उनके पास में मौके कम होते हैं, ये अपन साफ साफ कह सकते हैं। बाकी LDCE का जो एग्जाम आता है डिपार्टमेंटल, हर डिपार्टमेंट में आएगा, चाहे group d की कोई सी भी पोस्ट हो। बस ये बात है कि आपके पॉइंट्समैन को यहाँ पे ज़्यादा मौका मिलता है। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं ये डाउट नंबर थ्री, जिनको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड नहीं किया गया उनका क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे दोस्तों के साथ में ऐसा हुआ है कि उनको किसी व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड नहीं किया गया है। जैसे कि आप सभी को पता है रोजगार मेला है तेरह अप्रैल को, तो उसमें काफ़ी सारे दोस्त यहाँ पे वंचित रह रहे हैं, उनको किसी भी डिवीजन के व्हाट्सएप ग्रुप जो चल रहे हैं उनमें ऐड नहीं किया गया है। तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है दोस्तों। आप सभी को तेरह अप्रैल तक जिनका भी मेडिकल यहाँ पे फिट था, सब कुछ मेरिट में अच्छे खासे मार्क्स थे, सारा कुछ ठीक था, आपको डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। तेरह अप्रैल को आपके पास में मेल आ जाएगा तेरह अप्रैल से सभी डिवीजन जो है मेल यहाँ पे डालना स्टार्ट कर देंगे। डिवीजन का अलॉटमेंट भी जो है ऑफिशियल अनाउंस कर दिया जाएगा। अभी तक ऑफिशियल अनाउंस नहीं हुआ है, अभी तक बस वो इंटरनल जो है व्हाट्सअप ग्रुप वगैरह बना रखे हैं, उन्हीं में ऐड वगैरह कर रहे हैं। तो उसी से जिसको भी जिस व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड कर लिया गया है, जैसे कि बीकानेर वाले व्हाट्सअप ग्रुप में अगर आपको ऐड किया गया है तो आप जो, आपको जो है हंड्रेड परसेंट बीकानेर डिवीजन मिला है। अजमेर के ग्रुप में आपको ऐड किया गया तो अजमेर का ही मिला आपको। और जिनको ऐड नहीं किया गया है किसी भी ग्रुप में, तो दोस्तों देखो आप सभी को पता है यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट हैं और सभी को इतना जल्दी यहाँ पे कवर करना पॉसिबल नहीं है। तो वो जो है जितना कवर हो पा रहा है उतने लोगों को वो ऐड कर पा रहे हैं। बाकी जो ऐड जिनका नाम ऐड नहीं हो पा रहा है वो उनको जल्दी ही यहाँ पे तेरह अप्रैल से ज्वाइनिंग लेटर ईमेल द्वारा और बाय पोस्ट आपके घर पे आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप बिल्कुल टेंशन ना लीजिए, जल्दी आपके यहाँ पे ज्वाइनिंग होने वाली है। दोस्तों बात करते हैं डाउट नंबर फोर पे, railway से sports में कैसे जाए। देखिए दोस्तों, अगर आप जैसे कि group d में लग गए अभी और आप किसी भी खेल में, चाहे क्रिकेट हो, वॉलीबॉल हो, बास्केटबॉल हो, खो खो, किसी भी खेल में आप बहुत अच्छे प्लेयर हो और आप चाहते हो कि मैं group d में लग गया अभी जनरल एग्जाम देके जो कि rrc का था, rrc के थ्रू मैं group d में लग गया और अब जो है मैं यहाँ से खेलों में जाना चाहता हूँ, तो देखिए ये सब पॉसिबल नहीं होता दोस्तों। आपको खेलों में जाने के लिए sports कोटे से ही भर्ती होना पड़ता है railway में, तभी आप जो है railway की तरफ से आगे खेल सकते हो। हाँ, railway की तरफ से छोटी मोटी प्रतियोगिता जो होती है उनमें आप जरूर भाग ले सकते हो, लेकिन खेलों में अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हो तो आपको जो है यहाँ पे railway में डायरेक्ट खेलों के माध्यम से एंट्री करनी होगी, sports के माध्यम से ही जो sports कोटे की वैकेंसी आती है उसके माध्यम से आपको railway में एंट्री करनी होगी और यहाँ से फिर जो है आपको railway की तरफ से खेलने का मौका मिलेगा, railway की जो टीम रहेगी उसमें खेलने का मौका मिलेगा और बाहर आप जाओगे खेलने तो आपको टी ए डी ए वगैरह बहुत कुछ फैसिलिटीज आपको यहाँ पे मिलने वाली है। स्पेशल सी एल वगैरह मिलेगी, ड्यूटी आपकी बहुत कम लगेगी, बहुत सारी अलग अलग टाइप की फैसिलिटी मिलने वाली है यदि आप sports कोटे से लगते हो दोस्तों। और साथ में मैं आप सभी लोगों को पर्सनली सजेस्ट करना चाहता हूं कि अगर कोई भी दोस्त जो sports में अपना करियर बनाना चाहते हैं वो sports के थ्रू railway में एंटर करे और यहाँ से आपको जो है एक बहुत ही शानदार करियर आपको मिलने वाला दोस्तों। railway स्पोर्ट्समैन को बहुत सपोर्ट करती है, यहाँ पे स्पेशल सीएल देती है, प्रैक्टिस के लिए टाइम देती है, खेलने के लिए टी ए डी ए सारी कुछ फैसिलिटीज यहाँ पे देती है, डाइट वगैरह देती है। कहने का मतलब मैं अगर साफ साफ कहूँ तो कोई सी भी गवर्नमेंट जॉब ऐसी नहीं है railway के अलावा जिसमें स्पोर्ट्समैन को इतना जो साथ दिया जाता है स्पोर्ट्समैन का, या खेलने के लिए उसको उत्साहित किया जाता है, सारी कुछ उसको फैसिलिटी दी जाती है। तो मैं आप सभी को पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि अगर किसी को खेलों में करियर बनाना है तो वो sports के थ्रू railway में एंटर करें। बाकी ऐसे आप rrc rrb के थ्रू ओपन एग्जाम देके अगर भर्ती होते हो railway में तो railway की तरफ से आप नहीं खेल सकते हो, चाहे आप कितने अच्छे स्पोर्ट्समैन हो। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं आपके डाउट नंबर फाइव की कि सबकी training एक साथ होगी क्या। तो देखिए दोस्तों, आपकी group d में सभी पोस्टों की training है ही नहीं, तो जिनकी पोस्टिंग नहीं है जिनकी सॉरी जिनकी training नहीं होगी तो उनको तो डायरेक्ट यहाँ पे पोस्टिंग दे ही दी जाएगी, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और जिनकी training है उनके यहाँ पे बेस बना के training करवाई जा रही है। पॉइंट्स मैनों के दो दो सौ के बेस बनाए जा रहे हैं, तो पॉइंट्स मैन को यहाँ पे टाइम लग सकता है दोस्तों, क्योंकि इनके जो है बेस छोटे बनाए जा रहे हैं। दो सौ लड़के को जो दो सौ लड़के एक महीने में training करेंगे, फिर दो सौ करेंगे, तो ऐसे थोड़ा इनमें चार पाँच महीने का टाइम लग सकता है। बाकी बहुत सारी पोस्टें हैं जिनकी यहाँ पे training होगी नहीं। अपन एक अलग से इंडिविजुअली वीडियो बनाएंगे कि इसमें जो है किस किस पोस्ट की यहाँ पे training होती है, किस किस पोस्ट के लिए training नहीं होती है। बाकी सभी पोस्टों पे मैंने सभी सत्रह टाइप की पोस्ट हैं, इसमें से ओनली एक पोस्ट है जिस पे मैंने वीडियो नहीं बनाया, बाकी सभी पोस्टों पे मैंने इंडिविजुअली वीडियो बना रखे हैं। तो आप जो है वो वीडियोस जाके देख सकते हो, उसमें डिटेल आपको सारा कुछ एनालिसिस बहुत जितना मैं बता सकता था उतना बता रखा हूँ, तो आपको उसमें कंप्लीटली जानकारी मिलने वाली है। जिसको भी जो जो पोस्ट मिली है उसका वीडियो जाके देख सकते हो। तो इस प्रकार आपकी यहाँ पे training दोस्तों, अगर जिसकी training होती है और बेच के हिसाब से होगी तो यहाँ पे टाइम लग सकता है, बाकी जिनकी training नहीं है तो उनको डायरेक्ट यहाँ पे ज्वाइनिंग मिल जाएगी। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं डाउट नंबर सिक्स की कि जिनकी बारह हॉर्स की ड्यूटी रोस्टर है, पॉइंट्स मैनों का है ज़्यादातर, देखिए। बाकी आपके गैंगमैन में जो गेटमैन रहेंगे उनका भी यहाँ पे किसी कहीं कहीं जगह बारह घंटे का रोस्टर होता है। तो देखिए यहाँ पे गैंगमैन वाला जो गेटमैन होता है उसको ओवर टाइम नहीं मिलता है, लेकिन पॉइंट्समैन जो होता है दोस्तों, अगर ये आठ घंटे वाले रोस्टर में, जहाँ पे रोस्टर ही आठ घंटे का है और ये ड्यूटी बारह घंटे कर लेते हैं तो इनको चार घंटे का ओवर टाइम मिलता है। लेकिन जहाँ पे रोस्टर ही बारह घंटे का है, अब देखिए रोस्टर बारह घंटे का क्यों होता है, क्योंकि वहाँ पे काम कम होता है, तो काम कम होता है इसलिए रोस्टर वहाँ पे ड्यूटी ही बारह घंटे की होती है। तो ये जो बारह घंटे आप करते हो इसके लिए आपको अलग से ओवर टाइम नहीं दिया जाएगा, ये आपकी ड्यूटी ही होती है दोस्तों बारह घंटे की। तो आपको समझ में आ गया होगा कि जहाँ पे रोस्टर आठ घंटे का होता है, ड्यूटी आप बारह घंटे कर लेते हो उस, उस जगह पे, तो फिर आपको चार घंटे का ओटी मिलता है। लेकिन जहाँ पे बारह घंटे का ही रोस्टर है तो उसमें बारह घंटे अगर आप ड्यूटी करते हो तो आपको ओटी यहाँ पे नहीं मिलेगा, क्योंकि रोस्टर ही आपका बारह घंटे का है। अब कुछ दोस्त बोलते हैं कि सर यहाँ पे डबल रेस्ट कब किस कंडीशन में मिलेगा, तो देखिए बारह घंटे वाले रोस्टर जो होते हैं वहाँ पे डबल रेस्ट मिलते हैं। अब एक कंडीशन है इसकी कि किन किन को मिलेगा। तो देखिए दोस्तों, जहाँ क्वार्टर अगर जैसे कि railway स्टेशन है और इस railway स्टेशन पे पॉइंट्समैन का क्वार्टर नहीं है, यानी पोस्टमैन पॉइंट्समैन का जो है क्वार्टर लोटेड नहीं है या उसका खाली नहीं है या उसके कोटे का नहीं है, तो स्टेशन पे अगर पॉइंट्समैन का क्वार्टर नहीं होता है, अवेलेबल नहीं होता है, तो उस केस में पॉइंट्समैन को यहाँ पे दो दिन का, सप्ताह में दो दिन का रेस्ट मिलेगा। ये कंडीशन पॉइंट्समैन और स्टेशन मास्टर दोनों के लिए लागू रहेगी, चाहे स्टेशन मास्टर हो या पॉइंट्समैन हो। बारह घंटे का रोस्टर, ड्यूटी रोस्टर हो और वहाँ पे उस स्टेशन पे कोई क्वार्टर अवेलेबल नहीं हो, चाहे स्टेशन मास्टर के लिए अवेलेबल नहीं हो या फिर पॉइंट्समैन के लिए हो, दोनों ही कंडीशन में आपको यहाँ पे फाइव डे वीक की ड्यूटी रहेगी। और यदि आपको क्वार्टर मिल जाता है उस स्टेशन पे, आपका क्वार्टर अवेलेबल है, तो उस केस में आपको सिक्स डे ही वर्किंग करनी होगी, एक दिन का ही आपको रेस्ट मिलेगा। तो इस केस में आपको दो दिन का रेस्ट मिलेगा जब आपको क्वार्टर नहीं मिले, वहाँ पे क्वार्टर अवेलेबल नहीं हो, और एक दिन का जब मिलेगा यदि आपको स्टेशन पे क्वार्टर मिल जाए। तो I hope दोस्तों ये जो वीडियो है आप सभी लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कीजिए, दोस्तों के साथ share कीजिए। आपके मन में किसी भी टाइप का डाउट हो तो comment जरूर कीजिए, मैं आपके comment पे जो है नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड कर लूँगा। Thank you दोस्तों।